देखिए, राहुल गांधी जी ने सौ दिन के वीडियो वायरल हो रहे हैं कि संसद में कितनी बार गए, जब गए तो किन मुद्दों पर बोले, उन मुद्दों पर छात्रों का पेपर लीक का भविष्य बर्बाद हो रहा था, उसके मुद्दे को उन्होंने उठाया, उन्हें राहत दी। उन्होंने दिखाया कि वो जो हमारे ट्रेन को चलाते हैं, रेलवे को पूरी जिंदा रखते हैं लाइनों को, उनको इमारतें बनाने वाले हमारे मजदूर जो हैं, हर तबके को वो जाकर मिले। महंगाई को उन्होंने मुद्दा बनाया। उन्होंने इलेक्टोरल बॉन्ड के ऊपर, छोटी बात नहीं है कि देश की वित्त मंत्री पर एफआईआर का आदेश अदालत द्वारा किया जाता है। राहुल गांधी जी लगातार इस इलेक्टोरल बॉन्ड के खिलाफ, इसकी पारदर्शिता के लिए लगातार बोलते रहे और हमारे जो आरोप हमने लगाए थे इस एफआईआर से वो साबित होते हैं कि देश की वित्त मंत्री किस तरीके से अपने ही संवैधानिक संस्था ईडी और इनकम टैक्स का दुरुपयोग करके लोग जो है हमारे व्यापारी हो, कंपनियां उनको ब्लैकमेल करने का, उन पे झूठे मुकदमे डालने का, जेल जाने का डर दिखाकर भाजपा के चंदा उगाने का काम कर रही थी और आठ हजार करोड़ का चंदा उगाया। ये सारे मुद्दे हैं जो भ्रष्टाचार के खिलाफ हो, बेरोजगारी के खिलाफ हो, छात्रों को न्याय दिलाना हो, आधी आबादी को न्याय दिलाने की, सब सौ दिन में अगर आप देखेंगे किसानों की बात राहुल गांधी जी ने उठाई, अपने आप में एक मिसाल बनते हैं कि किस तरीके से सरकारों को काम करना चाहिए। और जब विपक्ष का नेता इतना मजबूत हो तो कोई भी सत्ता में बैठी सरकार तानाशाही तरीकों से नहीं चल सकती। राहुल गांधी जी ने अभी लद्दाख से पैदल एक हजार किलोमीटर का सफर तय करके पर्यावरण बचाओ, लद्दाख बचाओ, भविष्य बचाओ के नारे के साथ जो सोनम वांगचुक जी निकले, उनको किस तरीके से गिरफ्तार करके रखा गया कि वो बापू की समाधि पर दो अक्टूबर को राजघाट ना पहुंच सके, उनकी भी आवाज राहुल गांधी जी ने उठाई। तो राहुल जी ने हर उस तबके, हर उस वर्ग की आवाज को इन सौ दिनों में उठाया। यही कारण है कि आज देश की आधी आबादी हो, युवा हो, किसान हो, सरहद का किसान, सरहद के जवान की भी राहुल गांधी जी की बात करेंगे तो अग्निपथ भर्ती योजना के खिलाफ राहुल जी ने आवाज मुखर की कि हम इसका पुरजोर विरोध करते हैं, हम सेना में पक्की भर्ती बहाल करने तक इस सरकार का पीछा नहीं छोड़ेंगे। सो आज हरियाणा का जितना भी युवा मतदान करने निकल रहा है वो राहुल गांधी जी का सेना में पक्की भर्ती, अग्निपथ भर्ती योजना, ठेके की चार साल की नौकरी को रद्द करने के इस वायदे के ऊपर आज बढ़ चढ़ कर हरियाणा में Congress के साथ खड़ा दिख रहा है। सो ये सारी मुझे है कि एक नेता विपक्ष के तौर पर एक देश में, देश की राजनीति में एक मिसाल बनकर सबके सामने है।